hello friends, कैसे हैं आप सब? I hope बिल्कुल ठीक होंगे। आज हम बनाएंगे राखी, वो भी भाई और भाभी की मैचिंग राखी। देखिए कितनी सुंदर लग रही हैं ये राखियाँ बनने के बाद। इसके लिए हमने लिए हैं कुछ beads, और ये beads दो तरह के हैं। इसके लिए मैंने धागा लिया है, नॉर्मल जो धागा हम मशीन में यूज़ करते हैं वही है, और एक ये बड़ा मोती है। अब हम ये धागा बहुत बारीक होता है, इसलिए हम इसकी टेन लेयर्स लेंगे। ये मैंने इसको दस बार फोल्ड कर लिया है, और ये मैंने इस तरीके से देखिए जितनी हमने राखी की लंबाई रखनी है उससे हम डबल लेंगे इसको। उसके बाद हम इसे सुई में डाल लेते हैं। सुई आप बड़ी वाली लीजिए, और बड़ी वाली सुई लेने से पहले आप उसके अपने beads में से निकाल कर देख लीजिए कि आपके beads उस मोती में से, उस सुई में से मोती जो है निकल जाएंगे कि नहीं। इसके बाद हम अपने मोती अरेंज कर लेते हैं अपने धागे में। ये देखिए, इन्हें आप अपने मनपसंद डिज़ाइन में लगा सकते हैं। मैंने दो वाइट एक साथ और उसके बाद गोल्डन लगाए हैं। आप एक वाइट एक गोल्डन जैसी आपकी चॉइस हो उस तरीके से पिरो सकते हैं। मैंने एक तरफ के मोती पिरोने के बाद इस लास्ट वाले मोती में से निकाल लिया है धागा डबल करके, ताकि ये मोती इधर उधर नहीं जाएंगे। अब मैंने अपना सबसे बड़े वाला जो beads लिया था वो डाल दिया है सेंटर में। दूसरी तरफ भी हम इसी तरीके से करेंगे। ये देखिए, दोनों तरफ से हमने धागा बड़े beads के जितना छोड़ दिया है, और जो फर्स्ट मोती है उसमें से डबल करके निकाल लेंगे। इससे मोती धागे में इधर उधर नहीं हिलेंगे। देखिए, अब हम इसको सीधा कर लेते हैं, और अब हमारे जो दूसरी साइड के मोती हैं वो भी हम पिरो लेते हैं। सेम उसी तरीके से लगाने हैं जैसे हमने दूसरी साइड लगाए हैं। ये देखिए, बड़े मोती के इस तरफ अगर गोल्डन आए हैं तो उस तरफ यानी कि लेफ्ट और राइट दोनों साइड बड़े मोती के गोल्डन ही हैं। हमने सेम उसी तरह के मोती पिरोने के बाद यहाँ पर हम एक गांठ लगा देंगे, जिससे कि हमारे मोती यहीं पर सेफ हो जाएंगे, इससे आगे नहीं हिलेंगे धागे में। देखिए, बिल्कुल मोती के पास लगाई है हमने गांठ, और ये हमारी खूबसूरत सी राखी बनकर तैयार हो गई है। देखिए कितनी प्यारी लग रही है। इसी तरीके से हम अपनी भाभी वाली राखी भी तैयार कर लेते हैं। उसके लिए भी मैंने ये धागे की टेन लेयर्स ही ली हैं और इसको सुई में डाल लेते हैं। धागे को सुई में डालने के बाद ये मैंने एक बड़ी बड़ा ये सेफ्टी पिन है, जो बच्चों के कपड़ों पे एसेसरीज आती है ना, वही एसेसरीज मैं यूज़ कर रही हूँ। तो इसके पिन में से मैं इसको धागे में से डालकर पक्का कर लिया है। अब ये देखिए जितना ऊपर धागा आ रहा है ताकि मोती नीचे ना खिसके, इसलिए मैं इसमें यहाँ पर ऊपर एक नॉट लगा देती हूँ, जिससे कि जो हमारे ऊपर वाले मोती हैं वो नीचे नहीं जाएंगे।
और इसमें भी हम वो उसी, उसी राखी के बचे हुए मोती यूज़ कर रहे हैं, गोल्डन और वाइट, और वही सेम पैटर्न हम इस राखी में भी वही सेम पैटर्न मोतियों का यूज़ करेंगे। जैसा मैंने उसमें गोल्डन और वाइट का दिया था वैसे ही सेम गोल्डन और दो वाइट लगाएंगे। ये देखिए मोती पिरो दिए हैं मैंने धागे में। उसके बाद जो हमारा बचा हुआ धागा था वो लास्ट वाले बीड में, beads में से वापस निकाल कर वहीं पर हमने इसकी गांठ लगा दी है। क्योंकि भाभी की राखी देखिए ऐसी होती है ना गोल, उसको हाथ में पहना सकते हैं या उसकी बैंगल्स में लगा देते हैं हम लोग इस तरीके से। तो ये हमारी राखी बनकर तैयार हो गई है। देखिए दोनों राखियाँ बनकर बिल्कुल तैयार हो गई हैं, एकदम मैचिंग, एकदम मैचिंग राखियाँ कितनी सुंदर लग रही हैं दोनों। अगर आपको मेरी ये राखियाँ पसंद आई हों तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। Thank you.